show that the differential equation x-y dy upon dx is equal to x plus 2y is homogeneous and solve it also यह question जो है class 12 mathematics की differential equation का एक important question है और इस question को हम इस वीडियो में करेंगे अगर आपने अभी तक मेरा channel दमैस गुरुदेव सब्सक्राइब नहीं किया है तो please जो है red button दबाकर इसे सब्सक्राइब कर लें तो शुरू करते हैं तो solution के लिए जो है जैसे आपके पास जो equation दी होई है यह x-y dy upon dx equal to x plus 2y इसको जो है हम dy upon dx एक से करके x-y को x plus 2y के नीचे ले आते हैं और इस वाले जो है right side वाले जो portion है x plus 2y upon में x-y इसको जो है हम function मान लेते हैं fxy वाला तो और इसको जो है हमने लिखा x plus 2y upon में x-y अब हमारे को यह हमने लिया है इसको homogeneous प्रूब करने के लिए अब हम जो है एक दूसरा function लेंगे जो की होगा f lambda x, lambda y तो यह lambda x और lambda y जो है यह रखेंगे तो जहाँ जहाँ x है वहाँ पर lambda x और जहाँ y है वहाँ पर lambda y रखने हैं तो देखें x की जगा lambda x हो गया है और यहाँ y की जगा जो है lambda y आ जाता है इसी तरह से नीचे भी यह lambda x माइनस में lambda y हो गया तो उपर numerator में से जो है हम lambda जो है वह common ले लेंगे तो lambda common लिया तो हमारे पास बचा x प्लस 2y और नीचे denominator में से भी lambda common आएगा तो यह हो जाएगा x माइनस y अब lambda से lambda cancel हो गया या उपर ले जाके lambda की power 1 माइनस 1 कर सकते हैं तो यह हो गया हमारे पास x प्लस 2y और नीचे अपन में x माइनस y जो की f x, y के equal है और lambda की power जो है वह 0 है तो इसका यह मतलब हुआ की function जो f है वह एक homogeneous function है और उसकी degree जो है वह 0 है तो इस तरह से जो है हम इसको function को हमने homogeneous प्रूव किया है तो उससे क्या हुआ की differential equation जो है वो भी जो है वो homogeneous differential equation है तो यहां हम यहां लिखते है है कि thus f x is homogeneous तो homogeneous होने की वज़ा से जो है हमारी जो differential equation है वो क्या हो गई वो एक homogeneous differential equation प्रूव हो गई तो अब differential equation अगर homogeneous होती है तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि उसमें y को जो है v x के equal मानते हैं और फिर इसकी value जो है वहां पर रखते हैं तो put y is equal to v x और इसका y is equal to v x का जब हम differentiation करते हैं तो y का x के respect में करेंगे तो यह dy upon dx और v x में v को constant मानके x का करेंगे तो 1 और x को constant मानके v का करेंगे तो dv upon dx आगया अब यह दोनों value v x equal to y और dy upon dx equal to v plus x dv upon dx जो है इसको उपर दी वी equation जो है dy upon dx equal to x plus 2y upon x minus y उसके अंदर इन दोनों values को हम रख देंगे तो पहले जो left side में dy by dx है उसकी जगा जो है v plus x dv upon dx आजाएगा और right side में जो दे रखा है आपका x plus 2y upon में x minus y वहाँ पर जहाँ जहाँ y है वहाँ पर v x रख देंगे तो इस तरह से रखने से क्या होगा कि इस में से जो है आपका उपर से x common आ जाएगा और x cancel हो जाता है और ये v की term में हमारे पास रह जाएगा तो numerator में से x common लेंगे तो numerator में से x common लिया तो यह हमारे पर बचा x लिया और अंदर बचा 1 plus 2y और नीचे जो है x common लेंगे तो ये हो जाएगा 1 minus v x से x cancel हो गया तो हमारे पास जो है बचा 1 plus 2y upon में 1 minus v तो x dv upon dx जो है वो जो होगा 1 plus 2y upon में 1 minus v minus में v हो जाएगा तो ये यहाँ पर आया अब 1 minus v को जो हम लेते हैं तो ये आप क्या हो गया 1 plus 2y हुआ और minus v से 1 multiply होगा तो minus के v और minus v को minus v से करेंगे तो plus के v square हैंगे तो इस तरह से आप देख रहे होंगे 2v minus v जो है वो v के equal हो जाता है तो हमारे पास जो है x dv upon में dx जो है वो हो जाएगा आपका इस तरह से हम लिखते हैं x dv upon में dx और ये हुआ आपका 1 plus v plus v square upon में 1 minus v अब v वालों को जो है dv के साथ और x को dx के साथ इस तरह से कर देंगे change तो उपर गया 1 minus v और नीचे आगया 1 plus v plus v square और इदर dv भी साथ में इसके लिख देते हैं और दूसरी साइड में ये हो गया dx और नीचे x अब दोनों साइड का जो है हम integration करेंगे तो integration करने के लिए जो है दोनों साइड का integration करते हैं तो उसके लिए जो है हमें यहाँ देख रहे हैं कि जो denominator है वो denominator का जो 1 plus v plus v square है इसका differentiation अगर हम करते हैं तो वो 2 v plus v आता है तो हम इसको इसी तरह से change करेंगे कि यह 2 v plus v आ जाए तो इसके लिए हमने minus जो है common लिया तो उपर numerator हो गया v minus 1 अब अगले वाले उसमें step में हम क्या करेंगे इसको 2 v plus 1 में बदलेंगे तो 2 v को करने के लिए हमारे को इसको 2 से उपर नीचे multiply करना होगा तो यह हो जाएगा minus के जो है 1 by 2 आ जाएंगे बाहर और उपर हो जाएगा 2 v minus 2 तो 2 v minus 2 लेकिन हमें क्या चाहिए था 2 v plus 1 तो 2 v plus 1 करेंगे तो 2 v plus 1 minus 3 हो जाएगा numerator जो है तो इस तरह से आप इसको यह लिखा 2 v plus 1 एक साथ लिखा और जो minus 3 है वो 1 by 2 के साथ होगे minus के 3 by 2 हो जाते है तो यह इस तरह से यह हो जाएगा अब आपका numerator जो है इस तरह से change हो गया और नीचे जो है वो आ गया v square plus v plus 1 dv और जो है आपका minus के dx upon x यह minus जो है हमने जो left side वाला था वो right side में shift कर दिया तो आप देखिए इसको integrate कीजिए तो integrate करने के लिए हमारे को जो है इस तरह से यह दो पार्टों में यह जो है first left वाली side जो बढ़ जाएगी एक तो वो है जिसके हमने 2v plus 1 लिया है जो की denominator का differentiation है और दूसरे वाले में जो है minus के 3 by 2 के साथ खाली 1 upon में v square plus v plus 1 बढ़ जाएगा तो इस तरह से यह हमारा जो है इसको दो बागों में बांट कर हम इसको करेंगे तो पहले हम दोनों side का integration लेते हैं और फिर जो है इसको आगे जैसे मैंने बताया भी उस तरह से change कर देंगे तो यहाँ पे आगया minus के dx upon में x या 1 upon में x dx भी लिख सकते हैं अब 1 by 2 जो है इधर constant होने की बज़ा से बाहर आ जाएगा और जो है हमारे पास यह इस तरह से 1 by 2 और यह हो गया 2v plus 1 और नीचे हो गया v square plus v plus 1 और इधर जो है dv हो गया और minus के 3 by 2 जो है वो बाहर आ जाएगे और यह हो गया हमारे पास integration 1 upon में v square plus v plus 1 तो इस तरह से इसको हम लिख दे रहे हैं और जो है हमारा right side में जो है minus के minus का sign है और फिर integration है dx upon में x का करना है जो की log mod x के equal होगा और साथ ही एक constant c भी हम ले लेते हैं अब जो है जैसा कि आप देख रहे हैं कि first वाला जो पार्ट है 2v plus 1 upon में v square plus v plus 1 dv इसको हम जो है 1 मान के i1 मान लेते हैं और integration 1 और दूसरा जो है dv upon में v square plus v plus 1 है इसको हम i2 मान लेते हैं तो यह हो गया 1 by 2 i1 माइनस में 3 by 2 i2 और माइनस में जो है आपके यह log mod x plus c यह हमारे पास है अब हम जो है इसको 1 by 1 करके करेंगे तो पहले हम i1 को solve करते हैं तो i1 जो है वो हमारे पास जो है वो है integration करना है हमारे को 2v plus 1 और नीचे denominator में v square plus v plus k1 और यह dv हो गया अब आपको जो क्योंकि denominator जो है उसका numerator जो है उसका differentiation है तो हम जो है v square plus v plus 1 को अगर हम t लेते हैं तो इसका differentiate करते हैं इसको तो हमारे पास क्या है 2v plus 1 dv is equal to dt तो यानिके numerator को जो है जो 2v plus 1 into dv है उसको dt से replace किया जा सकता है और जो denominator है v square plus v plus 1 उसको t से replace किया जा सकता है तो इस तरह से dt upon t का integration जो है log mode t हो जाएगा तो यहाँ पर जो है इसका हम integral करते हैं log mode t तो log और यह mode t t की value जो है यहाँ पर हम रखते हैं t हमने लिया था v square plus v plus 1 तो यह जो है हो जाएगा इस तरह से इसका solution log mode of v square plus v plus 1 तो इस तरह से इसको लिख देंगे अब जो है i2 जो है इसका हम integration करें तो यह i2 जो है i2 को हमका लिखेंगे आपका dv upon में v square plus v plus 1 और जो है इसको हम change करेंगे तो इसको square में perfect square में बदलने के लिए यह हो जाएगा v square plus 2v और यहां हो गया 1 by 2 और फिर 1 by 2 का square जो है 1 by 4 हो जाता है और 1 में से 1 by 4 गया तो बचे 3 by 4 तो इस तरह से हम denominator को लिखते हैं तो जो first 3 terms हैं वो हो जाएगा v plus 1 by 2 का whole square तो v plus 1 by 2 का square हो गया और जो 3 plus 4 है उसको root 3 upon में 2 का square लिख देंगे अब जो है आप देख रहे होंगे कि यह अगर v plus 1 by 2 को हम अगर यू मान लेते हैं और root 3 upon में 2 को a मान लेते हैं तो यह 10 inverse के द्वारा solve हो जाएगा यानिके 1 upon में a 10 inverse plus u upon में a तो इसका यहां पर a जो है वो है root 3 by 2 तो यह हो जाएगा 1 upon में root 3 upon में 2 और यहां 10 inverse आएगा तो यहां लिखेंगे 10 inverse और u हमने जो assume क्या था वो है v plus 1 by 2 के equal तो यह हो जाएगा v plus 1 by 2 upon में a है root 3 by 2 तो इस तरह से हम इसको लिखते हैं तो जो हमारा 1 upon में root 3 by 2 है यह 2 upon में root 3 हो जाएगा तो यह होगा 2 upon में root 3 और 10 inverse यहां हुआ और यहां से 2 लेंगे तो यह आपके पास आ जाएगा 2b plus 1 upon में 2 और नीचे जो है root 3 by 2 है तो 2 से 2 cancel होगा हमारे पास है 2b plus 1 upon में root 3 तो अब जो है हम इसको इस वाले equation के अंदर जो 1 by 2 i1 minus 3 by 2 i2 equal to minus log mode x plus c में रखते हैं तो हमारे पास जो है इस equation 2 से आता है 1 by 2 यहां पर i1 की value जो हमने निकाली थी log mode v square plus v plus 1 वो यहां पर रख देंगे तो हमारे पास ही आ जाएगा 1 by 2 log mode जो है v square plus v plus 1 और जो है minus के 3 by 2 है i2 के साथ minus के 3 by 2 तो इधर लिखेंगे minus के 3 by 2 और i2 की value जो हमने निकाली थी 2 upon में root 3 10 inverse जो है 2v plus के 1 तो 2v plus 1 लिख देंगे यहां पर upon में root 3 b आ जाएगा तो यह जो है इस तरह से लिखा और दूसरी तरफ जो है right side में minus के log mode x plus में c इसको जो है इस तरह से लिख देंगे तो यह हो गया equal to minus के log mode x plus में c अब v की जो है हम y upon में x रख चकते हैं और यह 1 by 2 जो है यह log के जो है v square plus v plus 1 का square root बन जाएगा तो यह हो गया log mode of square root of v square plus v plus 1 तो यह इस तरह से हमने में इसको लिखा और यह देखिए 2 से 2 cancel हो गया और root 3 3 से cancel होके minus के root 3 हो गया और यह हो गया 10 inverse यहां पे लिखा 2 v plus 1 upon में root 3 तो इस तरह से इसको लिख देने के बाद नीचे root 3 और equal to minus log mode x तो plus c जो है इसको जो है आप right side से left side में लाएंगे तो plus के log mode x हो जाएगा और यह c हो गया अब यह जो है इसके क्योंकि log square root of v square plus v plus 1 है और दूसरी तरह log x है plus दोनों के same sign है तो एक दूसरी के multiply हो जाएगे और v की जगह हम जो है v upon x रखेंगे y upon x रखेंगे तो v का square हो गया y square upon x square v की जगह y upon max plus के 1 हो गया और multiply जो है यह हो गया x के साथ क्योंकि log mode x का x जो है यहां पर आ जाएगा और इसका mode हो गया तो अब जो है minus के root 3 जो थे वो यहां पर इदर हो गया minus के root 3 10 inverse इदर लिख देंगे और 2 v में v की जगह y upon में x लिखेंगे तो यह हो गया तो इस तरह से equal to c कर देंगे अब देखिए जो है इदर x square जो है वो LCM लेते हैं तो यह हो जाएगा log mode जो है y square plus x y और plus के x square आ जाएगा तो y square plus y x x y कुछ लिख सकते हैं plus के x square तो यह हुआ और नीचे जो x square LCM लिया था वो क्योंकि square root के अंदर था तो x बनके बाहर आएक जो बाहर वाले x से cancel हो जाएगा और minus के root 3 10 inverse और इदर x को LCM लेते हैं bracket के अंदर तो 2y plus x जो है इस तरह से यह root 3 जो है इससे multiply के यह आता है 2y plus x upon में root 3x equal to c आता है यही इसका solution है अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल दमैस गुरुदेव को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबना ना भूलें धन्यवाद आपको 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 आपक